एक वक्त था जब महमूद साहब का बॉलीवुड में डंका बजा करता था। फिल्म कोई भी हो, हीरो कोई भी हो, हीरोइन कोई भी हो, लेकिन अगर फिल्म में महमूद नहीं तो फिल्म नहीं। ऐसा ही कुछ वर्चस्व कायम किया हुआ था महमूद साहब ने फिल्म इंडस्ट्री पर। लेकिन कहते हैं ना कि सफलता यूं ही किसी को नहीं मिल जाती, उसके पीछे एक लंबा संघर्ष होता है। कई लोगों को लगता होगा कि फेमस एक्टर्स के बेटे बेटियों के लिए ये राह आसान होती है। यह अब कुछ हद तक सही भी है, उन्हें अपनी पहली फिल्म के लिए धक्के नहीं खाने पड़ते, लेकिन आखिरकार उन्हें भी अपनी काबिलियत दिखानी ही पड़ती है, तभी वो इंडस्ट्री में बने रह पाते हैं। Actor Mehmood के पिता Mumtaz ali रंगमंच के मंझे हुए खिलाड़ी थे। अभिनय के अलावा नृत्य और संगीत पर भी उनकी अच्छी पकड़ थी। 1942 की फिल्म झूला का एक गाना मैं तो दिल्ली की दुल्हन लाया रे काफी फेमस हुआ था। इस गाने को उन्होंने कोरियोग्राफ किया था। इसके अलावा कई फिल्मों में वो कैरेक्टर रोल्स भी करते थे। Mumtaz ali के अंदर इतने सारे गुण तो थे, लेकिन उनमें एक बहुत बड़ी खामी भी थी, और वो खामी थी शराब पीने की लत। वो इतनी ज्यादा शराब पीने लग गए कि धीरे-धीरे फिल्म मेकर्स ने उन्हें अपनी फिल्मों में लेना बंद कर दिया। कई बार तो वो शराब पीकर सेट पर चले जाते थे और हंगामा करने लगते थे। सबने बहुत समझाया, लेकिन इस लत से वो दूर नहीं हो पाए। उनके 8 बच्चे थे, जिनमें से एक थे महमूद, जो आगे चलकर बड़े कलाकार बने। जब महमूद छोटे थे तो उन्होंने अपने जन्मदिन पर अपने पिता से एक साइकिल की फरमाइश की और बेटे की इस फरमाइश को Mumtaz ali ने पूरा भी किया। एक चमचमाती हुई साइकिल उन्हें मिली जिसे वो पूरा दिन चलाते रहते थे। लेकिन वक्त के साथ-साथ Mumtaz ali की शराब की लत बढ़ती चली गई, काम मिलना बंद हो गया और आखिरकार वो शराब के लिए घर का एक-एक सामान बेचने लगे। एक दिन वो भी आया जब उनकी नज़र महमूद की साइकिल पर पड़ी। उन्होंने उसे भी बेच दिया। जब खरीदार साइकिल लेने आया तो महमूद रोने लगे और अपने पिता को मनाने लगे कि वो साइकिल ना बेचे, लेकिन Mumtaz ali टस से मस नहीं हुए। खरीदार जब साइकिल ले जाने लगा तो महमूद साइकिल से लिपट गए। Mumtaz ali तब भी नहीं माने और महमूद को पकड़कर साइकिल से अलग करने लगे। जिसने साइकिल खरीदा वो साइकिल से लिपटे महमूद सहित साइकिल खींचने लगा, जिसकी वजह से साइकिल के साथ-साथ महमूद भी खींचते चले गए और उनके हाथ पैर छिल गए। शराब के आगे बाप ने बेटे की ख्वाहिश का गला घोट दिया। धीरे-धीरे समय बीता और महमूद सुपरस्टार बन गए। फिल्मों में मुख्य भूमिका ना होने के बाद भी वो फिल्म में सबसे ज्यादा पैसे लेते थे। उन्हें ध्यान में रखकर फिल्में लिखी जाती थी, उनके लिए अलग से फिल्मों में गाने रखे जाते थे।
कहने का मतलब है कि बॉलीवुड में उनका दबदबा बन चुका था। उनके पास घर, गाड़ी, बंगला हर चीज थी, लेकिन वो साइकिल वाला जो किस्सा उनके साथ बचपन में घटा था वो उसे भुला नहीं पाए थे। 1956 में फिल्म सीआईडी की शूटिंग के दौरान उन्होंने एक इंटरव्यू में इस घटना का जिक्र किया। इस वाक्य को बताते बताते उनकी आंखें नम हो गई। उस वक्त सेट पर फिल्म के निर्देशक राज खोसला भी थे और जो बातें महमूद ने बताई उसका असर राज खोसला के दिलो दिमाग में होने लगा और वो उस घटना को भूल नहीं पाए। इसके तेरह साल बाद उन्होंने एक फिल्म बनाई जिसका नाम था दो रास्ते। इस फिल्म की कहानी में एक सीन था जहां बलराज साहनी का घर का सामान नीलाम हो रहा था और खरीदार सब सामान उठाकर ले जा रहे थे। इस सीन में राज खोसला ने महमूद द्वारा बताई गई उस घटना को शामिल कर लिया और बलराज साहनी के बेटे का किरदार निभाने वाले जूनियर महमूद ने वो रोल किया जिसमें नीलामी होने पर खरीदार उसकी साइकिल उठाकर ले जा रहे होते हैं। जूनियर महमूद उससे लिपट कर उन्हें ना ले जाने के लिए कह रहे थे और साइकिल के साथ घिसटते चले जाते हैं। राज खोसला ने महमूद की सच्ची घटना को इस फिल्म के सीन में दिखाया था। महमूद साहब के पिता एक बहुत गुणी इंसान थे, लेकिन शराब की लत ने उन्हें और उनके परिवार को सड़क पर ला दिया। वो एक बेहतरीन डांसर थे। आखिरी बार उन्हें महमूद की ही फिल्म कुंवारा बाप में मोहम्मद रफ़ी द्वारा गाया एक गाना सज रही मेरी माँ में नाचते देखा गया था। ये फिल्म रिलीज हुई थी 1974 में। उस वक्त वो उनसठ साल के थे।
सज रही गली मेरी माँ सुनहरी गोठे में।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये एपिसोड आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आगे भी इस तरह के एपिसोड्स के साथ मैं आपसे मिलता रहूंगा। That's all for today friends. Please like, comment, share and subscribe the channel if you like the video. Like me on Facebook, links are in the description. Be safe, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए।